Bajaj Platina Comfortec E S B S four क्या एक कंफर्ट बाइक है, और अगर आप इस बाइक को नहीं खरीदने जा रहे हैं या ये बाइक अगर आपके पास है तो आप ये जरूर जानना चाहेंगे कि इस बाइक के अंदर क्या कमियां हैं और क्या खूबियां हैं, और साथ में आप कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स के बारे में जानेंगे जिनकी वजह से लोगों को बहुत सारी परेशानियां होती हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं बाइक पॉइंट मिंटू और राहुल के साथ। तो आइए देखते हैं। कृपया बाइक से संबंधित जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और सबसे पहले मैं क्षमा चाहूँगा कि इस बाइक की धुलाई नहीं हो पाई है, वॉशिंग नहीं हो पाई है, जिसकी वजह से ये बाइक आपको गंदी दिखेगी क्योंकि बारिश का मौसम है और अभी इस बाइक की धुलाई नहीं हो पाई है। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि क्या ये platina Comfortec वही बाइक है जो पहले आती थी। तो अगर आप इस बाइक के मॉडल को देखेंगे तो इसके हेडलाइट में हल्का सा बदलाव किया गया है और इसके पेट्रोल टैंक को देखेंगे तो पेट्रोल टैंक वही है, लेकिन ग्राफिक्स इसके बदले गए हैं। और अगर आप साइड पैनल को देखेंगे तो साइड पैनल में बदलाव है। और सबसे बड़ी बात, अगर आप ये समझते हो कि ये platina वही platina है जो पहले आती थी, तो ये ऐसा नहीं है, बिल्कुल ये गलत है। आप इसके इंजन को देखेंगे तो इस बाइक में इंजन बिल्कुल बदल दिया गया है। इसके अंदर D T S I engine लगाया गया है। जो पहले इंजन आता था वो इंजन इसमें नहीं है। जो अब सी टी हंड्रेड के अंदर इंजन आता है वही इंजन platina के अंदर आता था, लेकिन कंपनी ने इसको सेल्फ स्टार्ट करने के लिए इसमें पूरा इंजन ही बदल दिया, ना कि ऐसा किया कि उसी इंजन में इन्होंने सेल्फ स्टार्ट लगा के दिया हुआ, ऐसा कंपनी ने नहीं किया। तो आप इसके साइलेंसर को देखेंगे तो इसके अंदर साइलेंसर में भी बदलाव है। तो आपने ये जाना कि इस बाइक के अंदर काफ़ी बदलाव किया गया है। तो अब ये जानते हैं कि इस बाइक में कंफर्ट क्या है। तो सबसे पहले आप ये जान लें कि Bajaj platina में सबसे बड़ी कमी थी इसकी हेडलाइट। हेडलाइट इसके अंदर बहुत ही कम रहती थी, जिससे लोगों को बाइक चलाने में प्रॉब्लम होती थी। लेकिन अब ये बाइक बी एस फोर होने की वजह से और ए एच ओ होने की वजह से इस बाइक को, इस बाइक में हेडलाइट हमेशा जलती रहती है और हेडलाइट जलने के साथ इसकी हेडलाइट को डी सी कर दिया है, जिससे अगर आप एक्सीलेटर कम करते हैं तो ऐसा नहीं होगा कि जिससे आप, जिससे आपकी हेडलाइट कम हो जाएगी और आपको प्रॉब्लम होगी। मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पर आप देखेंगे, चाहे आप एक्सीलेटर घुमाएंगे या छोड़ देंगे तब भी इसकी हेडलाइट उतनी ही रहेगी। ये पहला कंफर्ट किया गया है कंपनी के द्वारा। और दूसरा कंफर्ट अगर आप देखना चाहेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे कि इस बाइक को सेल्फ स्टार्ट किया गया है। यहाँ पर इसमें सेल्फ लगा हुआ है और यहाँ पर आपको सौ ई एस कम्फर्टेक लिखा भी मिल जाएगा। और तीसरे बदलाव की बात की जाए तो आप देखेंगे इसमें बैठने के लिए ये सिस्टम दिया गया है, जिससे ये बाइक कंफर्ट हो गई है। तो कंफर्ट के मामले में जान लिया आपने कि ये बाइक कंफर्ट कैसे हो गई है। और अब हम जान लेते हैं कि इस बाइक के अंदर 2017 में जब ये बी एस फोर हो गई है तो इसके अंदर बदलाव क्या किया गया है। इस बाइक में ए एच ओ सिस्टम है, यहाँ पर आप देख लें बी एस फोर है ही है ये बाइक। और यहाँ पर आप देखेंगे, जैसे मैंने पल्सर और पल्सर वन एट्टी में बताया था, इसके अंदर एयर सक्शन वाल्व लगा दिया गया है। और यही तीन चार इसके अंदर बदलाव दिए गए हैं कंपनी के द्वारा। और इसके अंदर नए में कहीं कोई बदलाव ज़्यादा नहीं किया गया है। और अब हम इस बाइक के इंजन के बारे में जान लेते हैं। तो आप इस इंजन को ध्यान से देख लें, इसमें डी टी एस I engine लगा हुआ है, digital twin spark plug ignition system वाला इंजन लगा है। और आप ये जान लें कि जो इनकी डिस्कवर सौ सीसी आती थी उसका जो इंजन था उसी इंजन के टाइप का ये इंजन है। आप ये देख लें, मैं ये नहीं कहूँगा कि वही इंजन है क्योंकि इसका हेड, हेड में इसके बदलाव किया गया है और ये जो हेड कवर है इसमें भी बदलाव किया गया है।
इसलिए मैं ये नहीं कहूँगा कि वही इंजन है, लेकिन ये उसी टाइप का इंजन है जैसे डिस्कवर में आता था। और डिस्कवर इनकी और इनकी डिस्कवर 100 सीसी जो आती थी वो अब नहीं आती है। और इस इंजन की बात की जाए तो इसका इंजन है 102 सीसी का, इसकी पावर है आठ बी एच पी पचहत्तर सौ आर पी एम पर, इसकी टॉर्क है आठ दशमलव छः न्यूटन मीटर पाँच हज़ार आर पी एम पर, और इसका बोर है सैंतालीस एम एम और इसका स्ट्रोक है अट्ठावन दशमलव आठ एम एम। तो आपने इसके इंजन के बारे में जान लिया और आप इतना तो जानते ही हैं कि यहाँ पर ऑयल फिल्टर लगा हुआ है, यहाँ से ऑयल का लेवल चेक किया जाता है। इतनी सारी चीज़ें आप जानते हैं। इसके अंदर यहाँ पर चोक दिया हुआ है क्योंकि कुछ बाइकों में ऑटोमेटिक चोक भी आया था। और आप यहाँ पर देख सकते हैं नई बाइक में यहाँ पर एयर सेक्शन वाल्व लगा है, ये इसके अंदर बदलाव किया गया है। और आप कैसे जानेंगे कि आपकी बाइक बी एस फोर है, सबसे बड़ी बात यहाँ पर पहचान करने के लिए यहाँ पर आप देख लें, यहाँ पर कैनिस्टर लगा हुआ है जिससे आप ये पता कर पाएंगे कि आपकी बाइक बी एस फोर है कि नहीं है। ये यहाँ पर कैनिस्टर लगाया हुआ है। तो आपने इसके इंजन के बारे में जान लिया और इसके कंफर्ट के बारे में जान लिया। और इस बाइक की सीट हाइट है सात सौ अट्ठानवे एम एम, इसका वजन है 108 किलोग्राम और इसका पेट्रोल टैंक, जो इसमें पेट्रोल टैंक लगाया गया है वो 11 लीटर का पेट्रोल टैंक है। और जो इसके अंदर ब्रेक है पीछे की और आगे की वो 110 एम एम की इसके अंदर ड्रम ब्रेक लगाई गई है, दोनों 110 एम एम की हैं। और अगर आप पीछे के सस्पेंशन को देखेंगे तो इसके अंदर एस एन एस सस्पेंशन दिया हुआ है, स्प्रिंग एंड स्प्रिंग यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसके अंदर दो स्प्रिंग इसके अंदर दी हुई है। इसके अंदर प्लास्टिक की चेन कवर आ रही है और पहले लोहे की आती थी। और टायर की बात की जाए तो इसके अंदर आप देख लें तीन सत्रह का टायर दिया गया है, लेकिन ट्यूबलेस नहीं है क्योंकि सस्ती बाइक है, इसमें आपको ट्यूबलेस नहीं मिलेगा। और आगे के सस्पेंशन की बात की जाए तो इसके अंदर टेलीस्कोपिक हाइड्रोलिक सस्पेंशन है और सस्पेंशन इसका अच्छा है। और यहाँ पर इसके स्ट्रोक को भी बढ़ाया गया है जिससे गड्ढे में ये बाइक अच्छी चले, ये इसमें दिया गया है। और अगर आप आगे के टायर को देखते हैं तो इसके अंदर दो पचहत्तर सत्रह का टायर दिया हुआ है। यहाँ पर आप देख लें इसके अंदर दो पचहत्तर सत्रह का टायर दिया हुआ है। इसमें इसके अंदर आपको ट्यूबलेस टायर नहीं मिलेंगे क्योंकि सस्ती बाइक है। और इस बाइक की अच्छाइयों की बात की जाए तो इस बाइक में आपको mileage मिलेगी, कंफर्ट मिलेगा, सेल्फ स्टार्ट तो है ही है ये बाइक, आपको चलाने में ये बाइक स्मूथ भी चलेगी। और mileage की बात की जाए तो अगर आप इस बाइक को सही से चलाते हैं तो ये बाइक आपको सत्तर से अस्सी की mileage दे देगी डी टी एस I engine के। और mileage के मामले में platina एक अच्छी बाइक मानी जाती है कि ये बाइक अच्छी mileage देती है। और आपने ये जाना कि इस बाइक में अच्छाइयाँ कितनी। और कमियों की बात की जाए तो सबसे पहले कमी आप ये जान लें कि जो इसके अंदर मेट्रो का कॉन्टिनेंटल टायर दिया गया है, यहाँ पर आप देख लें मेट्रो का, ये यहाँ पर आप देखेंगे कॉन्टिनेंटल लिखा हुआ। इस टायर को देने से मेरे हिसाब से ये टायर कम अच्छा होता है क्योंकि जो पहले बाइक आती थी उसमें यहाँ से बगल से ही बिना ख़राब हुए ही ये टायर बीच से फट जाते थे। और अगर आप पीछे देखेंगे तो पीछे भी तीन सत्रह का टायर इसी मेट्रो का कॉन्टिनेंटल टायर दिया हुआ है, जो कि मेरे हिसाब से कम सही है। और दूसरी कमी की बात की जाए तो आप ये देख लें इस इंजन को ध्यान से, अगर bajaj कंपनी जो इनकी पहले इंजन आता था उसी में सेल्फ लगा के देती, जैसे कि हीरो कंपनी दे रही है कि अपनी उसी इंजन में उन्होंने सेल्फ लगा दिया जिससे विश्वसनीयता बरकरार रही, लेकिन कंपनी ने इस बाइक में पूरा इंजन ही बदल दिया। ये मेरे हिसाब से सही नहीं, अगर उसी इंजन में ये सेल्फ लगा के देते तो बहुत ही अच्छा रहता क्योंकि वो इंजन बहुत ही अच्छा इंजन था। और इस इंजन की बात की जाए तो इस इंजन में बोर कम है, स्ट्रोक ज़्यादा है, इसलिए अगर आप सर्विस टाइम से नहीं करवाते हैं इस बाइक की तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए अगर आप इस बाइक को खरीदे हुए हैं या खरीदने वाले हैं तो टाइम टू टाइम सर्विस करवाएं, लगभग 2500 किलोमीटर पर सर्विस करवाएं, तो इस बाइक में आपको स्मूथनेस और पिकअप और mileage अच्छी मिलती रहेगी, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और अगर दूसरी कमी की बात की जाए तो आप इस साइलेंसर को देख रहे हैं, जो मैंने बताया था शुरुआत में कि इसके अंदर कुछ ऐसी प्रॉब्लम आ रही है। तो इस बाइक में जो आप ये साइलेंसर देख रहे हैं, इसमें बीच में एक जाली होती है और उस जाली की वजह से कुछ अजीब सी आवाज़ें आने लगती हैं। बिना इंजन ख़राब हुए ही इसमें खनखनाहट की आवाज़ आने लगती है, जैसे आप कुछ तेज़ चलाएंगे तो घनघनाने लगती है, इसके अंदर की जाली टूट जाती है, जिससे कुछ लोग पहले जब शुरू शुरू में बाइक आती आई थी तो लोगों को ये भ्रम हो गया कि उनका रिंग पिस्टन या क्रैंक बोल गया, लेकिन ऐसा नहीं हुआ था। इसकी जाली जो यहाँ पर साइलेंसर में लगी है, ये जाली टूट जाती थी, जिससे बहुत लोगों के इंजन खुल खुल गए उसी धोखे में। इसलिए मैं आपसे बताता हूँ, अगर आपकी बाइक में कहीं कोई प्रॉब्लम आती है तो आप अपनी बाइक को के साइलेंसर को सही करवाएं। जो मैंने प्रॉब्लम की बात की थी, इसके अंदर यही प्रॉब्लम हुई, प्रॉब्लम आती है और इस बाइक में बहुत ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं आपको इतना ही कहूँगा, अगर आप इस बाइक को ख़रीद रहे हैं तो आपको अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी, लेकिन आपको इस बाइक को टाइम से सर्विस करवाना होगा, जिससे कहीं कोई प्रॉब्लम ना आए, अन्यथा आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो आपने जान लिया कि इस बाइक में क्या खूबियां हैं और क्या कमियां हैं, और आपको पता चल गया होगा कि ये बाइक कैसी है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो और मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई तो कृपया मेरी इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरी इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।